नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपका अपने YouTube channel achievers online coaching में। दोस्तों, आज का इस वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाला है। आज के इस वीडियो में हम लोग पहेली बुझावल के साथ साथ नागपुरी में महीनों के नाम को जानेंगे। जी हाँ दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में नागपुरी में महीनों का नाम किस तरह से होता है उसको जानेंगे। हिंदी में आप लोग जानते ही होंगे, आज इसमें हिंदी के साथ साथ नागपुरी में भी आप लोग जानिएगा। दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो को अंत तक देखने के बाद कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। और दोस्तों, अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिएगा ताकि हमारे द्वारा अपलोडेड वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को कहना चाहूँगा कि आपने हमारे पुराने वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया जा रहा है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर उस वीडियो को देख सकते हैं। नागपुरी का बहुत सारे वीडियो इस यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर दिया गया है और सभी का अलग से प्लेलिस्ट बनाया हुआ है। आप सभी वीडियो को बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। दोस्तों, सभी वीडियो फ्री है और अपने तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग ज़्यादा बात ना करते हुए शुरू करते हैं। देखते हैं नागपुरी में महीनों के नाम, हिंदी और नागपुरी में महीना कर नाम देखिए किस तरह से होता है। दोस्तों, आपको परीक्षा में डायरेक्ट प्रश्न पूछा जाता है कि बैसाख के पहले कौन सा महीना होता है, या नागपुरी में इस तरह से प्रश्न पूछेगा कि बैसाख के पहले कौन महीना होवेला, या फिर प्रश्न ऐसे भी पूछ सकता है कि बैसाख के बाद कौन महीना आवी। तो दोस्तों, आप महीना का नाम को याद किए रहिएगा, तब आप आसानी से जवाब दे सकते हैं। तो चलिए आज हम लोग देखते हैं महीना के नाम। जैसे अप्रैल, अप्रैल को क्या बोलेंगे नागपुरी में? चैत। जी हाँ दोस्तों, ये चैत मतलब पहला महीना होता है। उसके बाद देखिए मई, मई को बैसाख कहते हैं। अप्रैल, चैत, मई, बैसाख। जून जेठ, जून महीना को जेठ कहा जाता है, ठीक है। फिर जुलाई, जुलाई को आषाढ़ कहा जाता है। अगस्त को सावन, सितंबर भादो, फिर अक्टूबर को आश्विन या कुआर, ठीक है। नवंबर कार्तिक, फिर दिसंबर को देखिए अगहन, जनवरी पूस, फरवरी माघ, फिर मार्च को क्या बोलते हैं? फागुन बोलते हैं। ये अंतिम महीना होता है, ठीक है।
चलिए एक बार फिर से रिपीट करते हैं, एक बार बोलते हैं। देखिए याद कैसे होना चाहिए, चैत बैसाख जेठ आषाढ़ सावन भादो, ठीक है, कुवार कार्तिक अगहन पूस माघ फागुन, इस तरह से आपको भी याद होना चाहिए। एक बार फिर बोलिए, चैत बैसाख जेठ आषाढ़ सावन भादो आश्विन कुवार कार्तिक अगहन पूस माघ फागुन, ठीक है, इस तरह से आप भी याद कर लीजिएगा। ये महीना का नाम है दोस्तों, इसमें मैं आप लोगों को ज़्यादा समय नहीं लूँगा। चलिए हम लोग अब बुझावल को देखते हैं। ये महीना का नाम हो गया, याद जरूर करिएगा दोस्तों, आप इसे याद कर लेते हैं, आप लोगों को बहुत ही फायदा होगा। त्यौहार का नाम भी पूछ देता है कि ये, ये कौन महीना में मनावल जाएला, तो आप याद रखिएगा तो आसानी से जवाब दे सकते हैं। चलिए अब हम लोग पहेली बुझावल को देखेंगे। देखिए पहला बुझावल है, एगो चीज के काटले लहू नहीं निकलेला। कौन सा ऐसा चीज है जिसे काटने से खून नहीं निकलता? लहू मतलब खून नहीं निकलता है। जवाब दीजिए। चलिए इसका देखते हैं जवाब क्या होगा। इसका सही जवाब होगा नाखून। नाखून को काटने पर खून नहीं निकलता है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, एगो छौआ से एक ठो आदमी पूछलक, तोर माए बाप कने जा हैं। एक बच्चा है, उससे एक आदमी पूछता है कि तेरा मम्मी पापा किधर गए हैं। छौआ जवाब देलक, बच्चा जवाब देता है, माए तो एगो के दुई गो करे जा है। जवाब देता है कि मेरी माँ एक गो को दो गो करने गई है और बाप कांटा साटे जा है। कहता है कि मेरे पिताजी कांटा साटने गया है। फिर से एक बार बुझावल को सुन लीजिए, उसके बाद इसके जवाब को देखते हैं, ठीक। एगो छौआ से एक ठो आदमी पूछलक, तोर माए बाप कने जा हैं। छौआ जवाब देलक, माए तो एगो के दुई गो करे जा है, बाप कांटा साटे जा है। इसका जवाब को दीजिए। चलिए इसका जवाब मैं बता देता हूँ। इसका जवाब होगा, माए दाइल बनाए और बाप भाटा ले कांटा कर घेरा करे जाए हैं। मतलब कि इसका माता दाल बनाने के लिए गई है और उसका पिताजी जो है वो भाटा मतलब कि टमाटर के लिए, टमाटर जो बारी है, ठीक है, वहाँ पर कांटा का घेरा करने के लिए गया है, ऐसे वो ब-, बच्चा बता रहा है, ठीक है। चलिए इसको याद कर लीजिएगा। आगे देखते हैं, एगो चलवैया बत्तीस बुलवैया, एगो चलवैया बत्तीस बुलवैया, इसको बताइए इसका क्या होगा। चलिए इसका जवाब देखते हैं दोस्तों। इसका जवाब होगा दांत और जीभ। एगो चलवैया और बत्तीस बुलवैया, मतलब कि जीभ का बात कर रहा है कि चलने वाला, ठीक है, और बत्तीस बुलवैया मतलब बत्तीस दांत का बात किया जा रहा है। चलिए आगे देखते हैं, एगो ढेला में सात टोका, ये बुझावल को बुझना है क्या होगा। तो चलिए इसका उत्तर मैं बता देता हूँ। इसका उत्तर होगा मूड़। मूड़ मतलब कि सिर, सिर एक ढेला की तरह है, ठीक। इसमें सात गो टोका मतलब आंख, नाक, मुंह, कान, ये सभी का बात किया जा रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखिए। एगो पहाड़ में बेगेट कर बांस, एक पहाड़ है उसमें बिना गेट का बांस है, ठीक है। तो बताइए इसका सही उत्तर क्या होगा, इस बुझावल को बुझिए। चलिए मैं इसका जवाब बता देता हूँ, केस। केस मतलब कि बाल, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। एगो पहाड़े दुई गो आईना, एक पहाड़ है उसमें दो आईना है, ठीक है। दुई गो आईना मतलब कि दो आईना, ठीक। इसका जवाब चलिए देखते हैं क्या होगा। इसका जवाब देखिए, मुंह और आंख, ठीक है। क्या होगा? मुंह और आंख। चलिए आगे देखते हैं। एगो महल कर दुई गो खिड़की, कोई महल है उसका दो खिड़की है। जवाब दीजिए इस बुझावल का क्या होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं इसका क्या होगा जवाब। नाक, नाक में दो छेद होता है, उसी को कहा जा रहा है कि एक महल में दो गो खिड़की, ठीक है। चलिए आगे देखिए। एक बीता कर बीतना सवा घंटा हिले, एक बीता कर बीतना, एक छोटा सा, ठीक है, है बीतना है, वो सवा घंटा हिले, क्या है, इसको बुझिए। चलिए इसका जवाब देखते हैं। इसका जवाब क्या होगा? दतुन, ठीक है, दतुन इसका सही उत्तर होगा। चलिए आगे देखिए। एक बड़बड़ बांस एकोगो गेंठ नहीं, एकोगो गेंठ नहीं। चलिए इसका भी जवाब होगा केस मतलब कि बाल। आगे देखते हैं। एक बीता गछ छाता नियर पतई, एक बीता मतलब छोटा सा पेड़ है और छाता जैसा पत्ते मतलब पत्ता, बड़ा सा पत्ता, ये कहा जा रहा है, ठीक है। चलिए इसका जवाब देखिए। इसका जवाब होगा कुम्हार का चाक, कुम्हार का चाक होता है। चलिए फिर से आगे देखते हैं। एगो बकरा के काटले ठाढ़े रहेला, एक बकरा है उसको काटने से खड़ा ही रहता है, इसका जवाब ढूंढिए।
चलिए देखते हैं इसके जवाब क्या होगा। नारा, नारा मतलब आप लोग जान रहे हैं, जान रहे होंगे। नारा धान काटते हैं तो उसका जो नारा रहता है वो सीधा ही रहता है, उसी को कहा जा रहा है। चलिए आगे देखते हैं। एगो बुढ़िया रायचू रायचू कांदेला। एक बुढ़िया है वो रायचू रायचू रोती है, क्या होगा? इसको बुझना है, बुझावल है, ठीक। देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ढेकी। आगे देखिए, एक बीता लकड़ी बढ़ैया के दली, बारह कल्हू चौबीस जाइत चरखा बनाए, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पर तीन सौ पैंसठ होगा, पैंसठ, पैंसठ, ठीक है। तीन सौ पैंसठ उबरल सुबरल गो पिरहा। एक बार फिर से सुनिए, एक बीता लकड़ी बढ़ैया के दली, बारह कल्हू, बारह कल्हू मतलब कि बारह भाग चौबीस जाइत, ठीक है, चौबीस जाइत चरखा बनाए, चौबीस जाइत चरखा बनाए, तीन सौ पैंसठ उबरल झुबरल गो पीढ़ा। देखिए क्या कहा जा रहा है, किस तरह से बुझावल को समझते हैं उसको देखिए। बारह कल्हू मतलब कि बारह महीना का बात की रहे, चौबीस जाइत मतलब कि चौबीस घंटा, ठीक है। तीन सौ पैंसठ, तीन सौ पैंसठ मतलब कि तीन सौ पैंसठ दिन का बात की रहे, उबरल सुबरल गो पीढ़ा सप्ताह, ठीक है। तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं क्या होगा। आप लोग जान गए होंगे इसका उत्तर क्या होगा, ठीक है, साल, घंटा, दिन और सप्ताह, इसका सही उत्तर होगा। चलिए आगे देखते हैं। एरे गड़ल कारे तांगल के कहे जेकर पेटे पोटा नखे से। एरे गड़ाल कारे तांगल के कहेल जेकर पेटे पोटा नखे से, का है के, के बुझू। इसका जो सही उत्तर, इकर सही उत्तर है कांदा, मरचई और मांदर। कांदा, मरचई और मांदर। फिर एक बार इसके समझते हैं इसको, ठीक है। एरे गड़ाल, गड़ाल मतलब कि कांदा नीचे, कारे तांगल, तांगल मतलब कि मिर्चा, जेकर पेटे पोटा नखे मतलब मांदर, ठीक है। ये तीनों का मतलब यही है। चलिए आगे देखते हैं। एगो सोब सिकरी राजा घर घुसलक, एगो सोब सिकरी राजा घर घुसलक, कैसे निकली?
एगो सोप सिकरी मतलब सिकरी सिकड़ की तरह वो लोग जा रहा है, ठीक है, और एक घर में जाके घुस गया, अब वहां से कैसे निकलेगा, इस पहेली का यह अर्थ हो रहा है। तो उसको आप बताइए, बूझ के बताइए क्या होगा। देखिए इसका जो सही अर्थ होगा वो है कुमनी और मछली। कुमनी के अंदर में एक लाइन लाइन जा रहा था पानी में, ठीक है, और कुमनी में जाके फंस गया, अब निकलेगा कैसे, यही चीज को वहां पर बताने की कोशिश की जा, जा रहा है बुझावल के माध्यम से। चलिए आगे देखिए। एगो हाथी कर पेटे मैना चेरे बेरे करे। एक हाथी है उसका पेट में मैना चेरे बेरे करता है, क्या है? घर और छुआ मन, ठीक है, घर, एक घर है उसमें जितना बच्चा लोग है वो लोग के बारे में बात किया जा रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। काटल बकरा घरे घर भूले, काटल बकरा घरे घर भूले, का है के से के बुझो, पहिला, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। का छुलल का गाड़ल एठा राजा अवतारे, का छुलल का गाड़ल एठा राजा अवतारे, इसको बुझिए क्या होगा। देखिए देखते हैं क्या होगा। आरू, आरू मतलब जान रहे होंगे, आरू एक कंधा होता है, ठीक है, कंद होता है जो जमीन में नीचे तक जाता है, ठीक है, वो एक कोई चीज गाड़ा हुआ है उस तरह से रहता है, उसी का बात किया जा रहा है इसमें। चलिए आगे देखिए। काट कर घोड़ा लोहा कर सींग, मार दे मृदंग बाजे धातिंग तिंग, ठीक, काठ का घोड़ा है, लोहा का सींग मतलब कि वो आगे लोहा का है, मृदंग मार दे मृदंग बाजे धातिंग तिंग, क्या होगा? ढेकी, ठीक है, धान कूटने वाला ढेकी। काट कर केरा कोठरी लोहा केरा ठोर, काठ का केरा कोठरी है, लोहा केरा ठोर, उसका जो ठोर है लोहा, लोहा का है, ठीक है, और आगे आगे बगुल जाए, आगे आगे बगुला की तरह जाए, सेकर पाछे चोर, का है किसी के बुझू, क्या है उसको बुझिए, ठीक है। देखिए इसका जो सही अर्थ होगा वो है गरु, गरु मतलब बैल, फिर हर, फिर फाल, फिर जुआइट और आदमी, इतना इसका अर्थ होगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए। करिया वन में करिया सियार, करिया वन में करिया सियार क्या है? केस और ढीला, बाल और जुएं, ठीक है। आगे देखते हैं दोस्तों, इतना ही आज की इस वीडियो में। ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो था आप लोगों के लिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड, जोहार।